नमस्कार, आप देख रहे हैं Janmat Ki Pukar. खबर Bihar के पश्चिम चंपारण बेतिया की है, जहां एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म करने का मामला प्रकाश में आया है।
इस बाबत में मझौलिया पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए पीड़िता की मां के आवेदन के आधार पर 5 लोगों के विरुद्ध दुष्कर्म की प्राथमिकी दर्ज करते हुए अनुसंधान तेज कर दिया है। उक्त जानकारी थानाध्यक्ष अशोक कुमार शाह ने दी है। उन्होंने बताया कि आरोपितों के विरुद्ध मझौलिया थाना कांड में विविध धाराओं के तहत अभियुक्त मनोज दास की पत्नी जो सेनुवरिया वार्ड नंबर 3 की निवासी सहित 5 लोगों पर प्राथमिकी दर्ज हुई है, जिसमें बेतिया का भी एक आरोपित है। आवेदिका ने आवेदन में लिखा है कि पिछले दिनों मेरे नाबालिग पुत्री गांव की ही दुकान से दवा खरीदने गई थी, लेकिन आरोपितों ने उसे जबरन हाथ पकड़कर अपने घर ले गए। 2 दिन बाद बेतिया स्कॉर्पियो से हमारी पुत्री को मुंह बांध कर ले जाया गया, जहां पर 2 दिन रखकर दुष्कर्म किया गया। आवेदिका का कहना है कि किसी तरह पिछले दिनों तारीख 12 सितंबर 2022 के दिन मेरी पुत्री को उनके चंगुल से निकालकर करीब 4 बजे वाली बस से घर पहुंच गई, तब जाकर सारी आप बीती बताई। इसको लेकर मैंने थाना में आवेदन देकर प्राथमिकी दर्ज कराई है। इस संदर्भ में थाना अध्यक्ष अशोक कुमार शाह ने बताया कि पीड़िता को 164 के बयान व मेडिकल जांच के लिए बेतिया भेज दिया गया है। आरोपितों की गिरफ्तारी के लिए हर संभव ठिकानों पर छापेमारी तेज कर दी गई है।
संख्या 676/22 दिनांक 14/9/22 धारा 341, 346, 347, 376, 120, 506 भादवी 5 4/6 पॉक्सो एक्ट के नामजद अभियुक्त मनोज दास के पत्नी सहित 5 लोग नामजद अभियुक्त हुए हैं, जिसमें सेनवरिया वार्ड नंबर 3 एवं बेतिया के अभियुक्त शामिल हैं। इनके गिरफ्तारी के लिए थाना अध्यक्ष महोदय मझौलिया श्री अशोक शाह के नेतृत्व में छापेमारी शुरू है। आशा है बहुत जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।